nagpur में दिनदहाड़े इंजीनियरिंग की छात्रा के साथ रेप की घटना सामने आई है। ये घटना nagpur के हिंगना पुलिस थाने के अंतर्गत वर्धा रोड स्थित जामटा के पास जंगल में हुई। पीड़ित छात्रा की उम्र 22 वर्ष है और वह मूलतः यवतमाल जिले की रहने वाली है। वह nagpur के हिंगना परिसर स्थित एक इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाई कर रही है। बताया जा रहा है छात्रा अपने घर यवतमाल से बस द्वारा nagpur पहुंची, जहां कुछ दूरी पर स्थित अपने कॉलेज के पास वह उतरी और कॉलेज के लिए पैदल ही जा रही थी। तभी वर्धा रोड स्थित जामटा के पास अज्ञात युवक ने पहले उसका पीछा किया, फिर धारदार कुल्हाड़ी दिखा के उसे जंगल में लेकर गया और फिर छात्रा के साथ रेप कर छात्रा को वहीं छोड़ दिया। छात्रा ने घटना के बाद परिवार के लोगों से संपर्क किया और फिर इस घटना की शिकायत पर अज्ञात आरोपी के खिलाफ पुलिस ने दुष्कर्म की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया। nagpur पुलिस के आयुक्त अमितेश कुमार ने बताया कि आरोपी के पास धारदार हथियार था जो आमतौर पर चरवाहे के पास होता है। ऐसे में nagpur पुलिस हर एंगल से तलाश कर रही है और साथ ही आरोपी को ढूंढकर जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लेगी।
कल सुबह एक घटना हमें रिपोर्ट हुई थी जिसमें एक लड़की अपने कॉलेज में जा रही थी। वो जो मेन रास्ता है उसको छोड़ के एक शॉर्टकट रास्ता है जो एक पगडंडी है और जिसके दोनों तरफ डेंस ग्रोथ है, फॉरेस्ट वगैरह टाइप के वो परिसर है, उससे जा रही थी। उसको एक व्यक्ति, एक आरोपी ने उसके साथ दुष्कर्म किया है और इमीडिएटली वो समय अपने नातेवाईक से फ़ोन पे बात कर रही थी। उसके नातेवाईक को ध्यान में आने पे उसने कॉलेज अथॉरिटीज़ को अलर्ट किया। कॉलेज अथॉरिटीज़ के लोग तुरंत वहाँ पहुँचे और वो आरोपी वहाँ से भाग गया है। ये घटना रिपोर्ट होते ही इमीडिएटली लड़की का मेडिकल एग्जामिनेशन कराया गया, ऑफेंस रजिस्टर किया गया है। क्राइम ब्रांच और जोनल पुलिस के बहुत सारे टीम्स इसमें इन्वेस्टिगेशन में लगाए गए हैं और आरोपी को ट्रेस करने की प्रयत्न की जा रही है। आरोपी एक ही था, आ, कुछ शार्प वेपन उसके पास था जिसके, जिसका यूज़ करके वो लड़की को धमका रहा था। इस प्रकार की बात सामने आई है। आ, आरोपी को अरेस्ट करने की प्रयत्न की नहीं, अभी तक फ़िलहाल बहुत सारे लोगों को वेरिफिकेशन के लिए ताबे में ज़रूर लिया गया है, लेकिन अभी तक फ़िलहाल अभी हम किसी ठोस सक्सेस मिल गया है ऐसा बोलते नहीं आएगा। लड़की कॉलेज में पढ़ रही थी, एग्जैक्टली किस स्ट्रीम की थी उसके बारे में जानकारी नहीं है। तपास अभी प्रिलिमिनरी स्टेज पे है, बहुत युद्ध पात्री पे तपास की जा रही है। आपको इसके बारे में जल्दी ही खुलासा किया जाएगा।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.